हेलो किसान साथियों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, सबसे ज़्यादा घूम फिर के एक ही सवाल आता है power weeder के बारे में कि ये कादों का खेत में चल पाएगा कि नहीं, कीचड़ बना पाएगा कि नहीं, धान के खेत में धान लगाने के लिए इससे कद्दू कर सकते हैं कि नहीं। तो आज हम पांच अलग अलग जगहों से अलग अलग कंपनियों का मशीन से आपको Liv demo दिखा रहे हैं। देखिए, साढ़े नौ एच पी का पेट्रोल इंजन है जो 40 ब्लेड के साथ चल रहा है और आसानी से ये चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा नंबर में देखिए, ये बिरला का साढ़े सात एच पी का पेट्रोल इंजन है, इसमें पडलर लगा हुआ है और पडलर के साथ ये भी चल रहा है आसानी से, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं आ रहा है। दोस्तों, अगर आप दिन भर चलाएंगे तो थोड़ा थकावट तो होगा ही, लेकिन आप अपना सिर्फ काम करना चाहते हैं तो आराम से आप अपना काम कर सकते हैं, अपना खेत जो है सो कद्दू कर सकते हैं, इससे कीचड़ बना सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे हम एक बात आपको लोगों को बता देना चाहते हैं, कद्दू बनाने का तरीका क्या है। power weeder से कद्दू करने के लिए सबसे पहले आप रोटरी ब्लेड लगा करके इसको आप दो बार जोत करके आप उसमें पानी जमा दें। पानी जम जाएगा पाँच छः दिन बाद उसको जो है सो पानी थोड़ा कम कर दें, सुखा लें। इस तरह का, इससे ज़्यादा पानी भी रहेगा जैसे आप देख रहे हैं,
तब पर भी चल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाला है। दोस्तों, एक बात का ख्याल रखें, ये जो पडलर आप देख रहे हैं, पडलर आपका खाली खेत में नहीं चलेगा। इसमें पहले से अगर जुताई नहीं किया हुआ है तो पडलर काम आपका नहीं करने वाला है, चूँकि पडलर मट्टी नहीं खोदता है। वो जो पहले हम जैसे आपको बताएं ब्लेड लगा करके जोत लेना है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ ब्लेड लगा करके जुताई हो रहा है और ये भी खेत है, तो इसमें अच्छा से जुताई क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे अभी अभी तुरंत ही बारिश हुआ और हम लोग मशीन लेकर के इसमें demo करने लगे। लेकिन एक बात का ध्यान रखें किसान साथियों, rotawaiter से अगर आप जुताई कर रहे हैं, कोई भी power weeder आपके पास है, तो बारिश होने के तुरंत बाद खेत में आपका जो है सो power weeder उतना अच्छा से काम नहीं करेगा। इसमें अगर पानी रहता तो अच्छा से काम करता, लेकिन ना ज़्यादा सूखा हुआ है, सूखा में भी अच्छा से काम करेगा। जैसे आप देख सकते हैं ये सूखा में अच्छा से काम कर रहा है। और दूसरा नंबर यहाँ देखिए आप, यहाँ गीला मिट्टी है, यहाँ ज़्यादा सूखा हुआ भी नहीं है और ज़्यादा गीला भी नहीं है, तो इसमें अच्छा से काम कर रहा है। हालांकि बहुत स्लो स्लो चला चला रहे हैं, ये नए हैं, नए होने की वजह से उतना अच्छा से नहीं चला रहे हैं, धीरे धीरे चला रहे हैं, लेकिन तब भी मिट्टी अच्छा से कटाई करते हुए आगे बढ़ रहा है और मिट्टी इसके अंदर ब्लेड के अंदर नहीं फंस रहा है। यही आपको पहचानना ज़रूरी है rotawaiter से जुताई करने के लिए। मिट्टी आपका ब्लेड के अंदर नहीं फंसना चाहिए। अगर ब्लेड के अंदर फंस गया तो फिर आपको लगेगा कि हम मशीन नहीं बल्कि मुसीबत खरीद लिए हैं।
दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एक छोटा वीडर है जो बेल्ट मॉडल है, तब भी ये अच्छा से यहाँ पे चल रहा है और ये लोग बारी बारी से दोनों जुताई कर रहे हैं। देखने में मज़ा भी आ रहा है और ये लोग का अपना काम भी हो रहा है। दोस्तों, power weeder को लेने से पहले आप लोगों को ये basic jankari होना बहुत ज़रूरी है।
कंपनी वाले क्या करते हैं कि आपको ऐसा ऐसा डेमो दिखा देते हैं कि आप सोच में पड़ जाते हैं कि मशीन लेने से पहले डेमो में तो हमने ऐसा देखा था, मिट्टी इस तरह से गुड़ाई हो रहा था, दस इंची तक गहरा जा रहा था, लेकिन हम जब चला रहे हैं तो वैसा नहीं हो रहा है। बिल्कुल दोस्तों, वो लोग डेमो करने के लिए ज़मीन को पहले से तैयार करते हैं और पहले से स्क्रिप्ट वो लोग तैयार कर लेते हैं। वो लोग को सिर्फ प्रचार करना मकसद रहता है, लेकिन मेरे चैनल पे आप लोगों को वैसा वीडियो देखने को नहीं मिलेगा। हम किसी कंपनी का प्रचार नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप लोगों को हम ग्राउंड जीरो से आप लोगों को दिखा रहे हैं कि कैसा power weeder काम करता है। तो किसान साथियों, power weeder की और बारीक से बारीक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।